वह लेखक जिसने अपनी कविता से देश की सत्ता को हिला कर रख दिया था। बिहारी बेजोड़ के आज के सेगमेंट में बात एक ऐसे बिहारी के बारे में जिन्होंने अपनी प्रतिभा के बदौलत पूरे देश की राजनीति के साथ साथ उसे अपने केंद्र में रखा। वे एक कवि के साथ साथ निबंधकार, पत्रकार और स्वतंत्रता सेनानी रहे। उनकी कविताओं में एक अलग ही धार देखने को मिलती थी। उनकी कविताओं में वीर रस की धार आपको देखने को मिलेगी। आज़ाद भारत में उन्हें राष्ट्र कवि के नाम से जाना गया, उन्हें एक अलग पहचान मिली। आज हम बात करने जा रहे हैं राष्ट्र कवि रामधारी सिंह दिनकर के बारे में। रामधारी सिंह दिनकर का जन्म 23 नवंबर 1908 को बिहार के बेगूसराय जिले के सिमरिया गांव में हुआ था। उनके पिता का नाम रवि सिंह जबकि माता का नाम था मनरूप देवी। उनके पिता एक साधारण किसान परिवार से आते थे। जब दिनकर दो साल के थे तब उनके पिता की मृत्यु हो गई, जब घर परिवार चलाने की जिम्मेदारी उनके कंधे पर आ गई थी। उन्होंने अपने माँ के साथ मिलकर पूरे परिवार का लालन पालन किया। उनका बचपन गाँव में ही गुजरा। वहीं गाँव में उन्होंने वहीं गांव में उन्हें अपनी प्रकृति से खूब प्यार हो गया। यहीं से वे प्रकृति के प्रेमी बन गए। उनकी शुरुआती शिक्षा दीक्षा गांव के ही प्राथमिक स्कूल से हुई थी। उसके बाद उन्होंने हाई स्कूल की पढ़ाई के लिए मोकामा घाट हाई स्कूल पहुंच गए। इसी दौरान उनका विवाह भी हो गया। कुछ साल के बाद एक बेटे का जन्म हुआ। हाई स्कूल में पढ़ाई करना इनके लिए इतना आसान न था। जब वे स्कूल में पढ़ाई करते थे तो उस दौरान उनके पास स्कूल के हॉस्टल में रहने के लिए पैसे नहीं थे। ऐसे में उन्हें अपने घर जाने के लिए स्टीमर पकड़ कर जाना पड़ता था। इसके लिए उन्हें पूरे स्कूल के क्लास के दौरान एक क्लास जो है छोड़नी पड़ती थी। उन्हें पढ़ाई के रूप में इतिहास, राजनीति और दर्शन खूब पसंद था। उन्हें हिंदी, संस्कृत, मैथिली, बांग्ला, उर्दू और अंग्रेजी साहित्य से भी खूब लगाव रहा और आने वाले दिनों में इसका उन्होंने खूब अध्ययन भी किया। रामधारी सिंह दिनकर साल 1932 में आगे की पढ़ाई करने के लिए यानी कि बीए ऑनर्स के लिए पटना विश्वविद्यालय पहुंच गए। हालांकि एक साल के बाद उन्हें एक स्कूल में प्रधानाध्यापक के रूप में नियुक्ति मिल गई। उन्होंने साल उन्नीस सौ सैंतीस से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक बिहार सरकार की सेवा की, जिसमें वे सब रजिस्ट्रार और प्रसार विभाग के उप निदेशक के रूप में कार्य किया। उनके लेखनी की पहली झलक साल 1924 में देखने को मिली, जिसमें उनकी पहली कविता छात्र सहोदर के रूप में प्रकाशित हुई थी। उसके बाद दिनकर का अगला कविता संग्रह साल 1935 में संग्रह रेणुका के नाम से प्रकाशित हुआ। दिनकर सदा समाज के लिए लिखते रहे, आखिरी व्यक्ति की आवाज़ को हमेशा बुलंद करते रहे। उनकी रचनाओं में रश्मि रथी और परशुराम की प्रतीक्षा को लेकर सबसे ज़्यादा चर्चा होती है। खास करके परशुराम की प्रतीक्षा जब जवाहरलाल नेहरू के साथ इसको जोड़कर देखा जाता है तो कांग्रेस विरोधी लगातार इन कविताओं को एक दूसरे के बीच में शेयर करते हैं। रामधारी सिंह दिनकर की भाषा खड़ी रही है, जिसमें वे संस्कृत के तत्सम शब्दों का हमेशा जिक्र किया करते थे। साथ ही साथ कभी वे उर्दू और अंग्रेजी के शब्दों का भी उन्होंने अपनी लेखनी में खूब प्रयोग किया है, जिसमें उनकी भाषा और भी प्रभावगामी हो जाती है। कहा जाता है कि साहित्य में अगर आप एक साथ दो तीन भाषाओं का जिक्र करते हैं तो पढ़ने वालों को और रोचक लगता है, क्योंकि उन्हें जो है नई नई शब्द इस दौरान उन्हें सुनने को मिलती है। रामधारी सिंह दिनकर वीर रस के कवि तो माने ही जाते हैं, साथ ही साथ उनमें रौद्र, करुण और शांत रस भी देखने को मिलता है। दिनकर की कविताओं में तुकांत और अतुकांत दोनों तरह के छंद आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें उनकी कविताओं में उपमा अलंकार, अलंकार, रूपक, उत्प्रेक्षणा, अनुप्रास आदि का प्रयोग खूब देखने को मिलेगा। खास करके जब आप वीर रस की कविताओं का जिक्र करेंगे तब आपको उसमें जो है उपमा अलंकार का जिक्र सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा, जो कि रामधारी सिंह दिनकर ने अपनी कविताओं में खूब किया है, क्योंकि वो एक राष्ट्रवादी कवि के रूप में जाने जाते रहे हैं। देश को सर्वोपरि किया और उन्होंने पंडित जवाहरलाल नेहरू पे कई गंभीर आरोप भी लगाए। अगर हम रामधारी सिंह दिनकर की कविताओं का जिक्र करेंगे तो रामधारी सिंह दिनकर ने साल उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ चौंसठ तक में राज्यसभा के सदस्य के रूप में रहे। उस समय जब देश में जवाहरलाल नेहरू के नाम का जादू चल रहा था, उस समय जब भारत चीन के बीच युद्ध हुआ जिसमें भारत को हार का सामना करना पड़ा, तब दिनकर ने नेहरू को भी नहीं छोड़ा। चीन के युद्ध समाप्त होने के बाद उन्होंने एक कविता संग्रह लिखा जिसका नाम था परशुराम की प्रतीक्षा, जिसमें उन्होंने भारत माइथो यानी कि भारत के जितने भी दर्शन हैं और उसके अंदर जितने आध्यात्मिक गुण हैं उन सब को जोड़कर कई किरदारों को पिरोया और उसके साथ साथ सभी को एक साथ कर उन्होंने एक कविता के रूप में लिखा और उसके एक एक लाइन, एक एक पंक्तियां नेहरू पर हमलावर हो गई। रामधारी सिंह दिनकर इस हार का जिम्मेदार नेहरू को माना था। इतना ही नहीं, जब चीन से हार का जिक्र राज्यसभा में हुआ तो दिनकर ने अपनी ही सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया और यहाँ भी नेहरू को हार का जिम्मेवार उन्होंने सीधे तौर पे पूरे सदन में बताया था। पंडित नेहरू और रामधारी सिंह दिनकर एक अच्छे दोस्त थे, लेकिन जब बात देश की होती थी तो पंडित नेहरू को भी नहीं छोड़ते थे। ऐसे में जब पंडित नेहरू इस दुनिया में नहीं रहे तो उन्होंने लोकदेव एक पुस्तक में नेहरू ने की किताब में इस बात का जिक्र किया, जिसमें उन्होंने कहा कि वे एक बीमारी की वजह से नहीं मरे, उनकी मौत का कारण था चीन का विश्वासघात। उन्होंने इस पुस्तक में लिखा कि वह एक चतुर पिता के समान इस व्यवस्था को देश से छिपाते रहे। कहते हैं कि संसद में वह बात पर जोर देकर कहते रहे कि चीन आक्रमण से हमारा कुछ भी नुकसान नहीं हुआ था, लेकिन अपमान का कड़वापन वे अंदर ही अंदर घूटते रहे, सहते रहे, जिसका नतीजा हुआ कि उनकी जान चली गई। राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर 24 अप्रैल उन्नीस सौ चौहत्तर को इस दुनिया से अलविदा कह गए। रामधारी सिंह दिनकर को मिलने वाले पुरस्कारों में उन्हें कुरुक्षेत्र की रचना के लिए काशी नागरिक प्रचारणी सभा की तरफ से सम्मानित किया गया था। साल उन्नीस सौ उनसठ में संस्कृति के चार अध्याय पुस्तक के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यह पुस्तक आज भी उतना ही प्रासंगिक है। खास करके दर्शन और साहित्य के छात्र इस पुस्तक को गीता और कुरान की तरह मानते हैं। इसी साल यानी कि साल उन्नीस सौ उनसठ में उन्हें पद्म भूषण के सम्मान से भी सम्मानित किया गया था। भागलपुर विश्वविद्यालय के उस समय के कुलपति रहे बिहार के राज्यपाल डॉक्टर जाकिर हुसैन ने उन्हें डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया था। साल उन्नीस सौ बहत्तर में उन्हें उर्वशी के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उनकी मृत्यु के बाद साल उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्हें भाषाई संवाद का जश्न मनाने के लिए एक स्मारक टिकट, जो कि डाक टिकट के रूप में जारी किया गया था। उनकी प्रमुख रचनाएं जिसमें रश्मि रथी, इसको खूब पढ़ा जाता है और कहा जाता है कि जब भी कभी एक नई सदी का युग का जब जन्म हो या फिर कह लें कि जब समय के बदलाव की बात हो तो रश्मि रथी का जिक्र जरूर किया जाता है, क्योंकि प्रगतिशील लोगों में इस कविता का जिक्र सबसे ज़्यादा होता है। उसके बाद उर्वशी, कुरुक्षेत्र, संस्कृति के चार अध्याय, परशुराम की प्रतीक्षा, हाहाकार, चक्रव्यूह, आत्मजयी, बाजसरवा के बहाने, ये वो रचनाएं हैं जो कि रामधारी सिंह दिनकर को एक महान रचनाकार, एक वीर रस के कवि, एक राष्ट्रवादी कवि और एक देश के प्रति समर्पित कविताओं में उनका जिक्र जरूर होता है। तो चलते चलते आपको एक सवाल के साथ छोड़े जाता हूँ कि रामधारी सिंह दिनकर का वो कौन सा पक्ष है जो आपको सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।